हेलो दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे Laddu Gopal की छठी कैसे और कब मनानी है। तो जन्माष्टमी के ठीक छठे दिन हमें मनानी होती है Laddu Gopal की छठी, जो बहुत ज़रूरी होता है मनाना। इसके बिना जन्माष्टमी का व्रत, जन्माष्टमी का त्यौहार हमारा अधूरा माना जाता है। तो जन्माष्टमी जो है ना, छठी जो है इकतीस अगस्त की मनाई जाएगी। जिन्होंने छब्बीस अगस्त का व्रत करा है वो जो है ना इकतीस अगस्त को छठी मनाए, जिन्होंने 27 अगस्त को करा है वो 1 सितंबर को छठी मनाए। तो हम लोग तो जो है ना इकतीस अगस्त को छठी मना रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है दूध, तो हमें ये सुबह स्नान कराना है Laddu Gopal को। और ये ले लिया है मैंने कच्चा दूध, और कच्चा दूध में हम कराएंगे Laddu Gopal को स्नान। गाय का दूध है, अगर गाय का दूध आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको गाय का दूध नहीं मिलता तो जो भी आपके घर में दूध आता है थोड़ा सा कच्चा दूध निकाल लें। इतना दूध निकालें कि Laddu Gopal उसमें पूरे डूब जाएँ। हमें तीन डुबकियाँ लगानी है Laddu Gopal को दूध में। तो बारी बारी करके इस तरीके से हमें आराम आराम से तीन डुबकियाँ जो है ना Laddu Gopal को दूध में लगा देनी है। तो ये स्नान हमें सुबह कराना है, शाम को नहीं कराना है। हमें स्नान Laddu Gopal को एक ही वक्त कराना है, सुबह के वक्त, शाम को नहीं कराना। जैसे हम अपने बच्चे को, नवजात शिशु को एक वक्त स्नान कराने के बाद शाम को छठी पूजते हैं ना, वैसे ही हमें Laddu Gopal को भी एक ही बार स्नान करा के शाम को छठी पूजनी है। तो ये है Laddu Gopal की छठी का स्नान का दूध। तो यहाँ पे हम इसको या तो देखिए खीर में इस्तेमाल कर लेंगे या बच्चों को प्रसाद के तौर पे सभी को थोड़ा थोड़ा हम पिला देंगे। इसको इधर उधर नहीं करना है, इसको घर में ही प्रसाद के तौर पे इस्तेमाल करना है आपको। इसके बाद हमें Laddu Gopal को कराना है सादा जल से स्नान। तो गंगा जल और सादा जल से स्नान करा दें। उसके बाद अच्छे से Laddu Gopal को पोंछ लें। यहाँ पे थोड़ा सा एक बूंद लेके देसी घी आपको ये जो है ना Laddu Gopal की हल्की सी मालिश करनी है। मालिश आपको ज़्यादा घी नहीं लेना, हल्की सी घी लेके हाथों में, जैसे कि मैंने हाथों में हल्का सा घी ले लिया है और उसी से मैं Laddu Gopal को सारे में लगा दूंगी इस तरीके से। तो Laddu Gopal को घी लगाने के बाद हल्का सा कपड़े से हम इसको उनको पोंछ लेंगे। उसके बाद हम इन्हें पीले रंग के वस्त्र पहनाएंगे। देखिए अगर आपके पास पीले रंग के वस्त्र हैं तो आप पीले रंग के वस्त्र पहना दें, नहीं है तो कोई बात नहीं, जो भी आपके पास वस्त्र हुआ वो Laddu Gopal को पहना दें। लेकिन वस्त्र हमें Laddu Gopal को नए ही पहनाने हैं, पुराने रखे हुए वस्त्र नहीं पहनाने हैं। ठीक है, यहाँ पे हम Laddu Gopal को नजरिया वगैरह भी पहना देंगे, मतलब काले रंग का धागा वगैरह भी पहना देंगे। जो है ना वस्त्र वगैरह पहनाने के बाद उसके बाद हम जलाएंगे जोत। तो शाम के वक्त अब चार बजे के बाद की पूजा है ये। चार बजे के बाद आप Laddu Gopal की छठी कभी भी पूज सकते हैं। चार बजे से ले चार बजे से शाम सात बजे तक हम Laddu Gopal की छठी पूज सकते हैं। अब हमने लगा लिया है देसी घी का दीपक, हमने जला लिया है। उसके बाद हमने Laddu Gopal की जो गौ माता है ना उनको वस्त्र स्वरूप कलावा चढ़ा दिया है। हम Laddu Gopal को जो है ना रोली और चंदन का तिलक कर लेंगे। देखिए यहाँ पे अगर हम फूल आदि वगैरह भी चढ़ा सकते हैं तो हमें ज़रूर चढ़ाना चाहिए। अगर आप फूल वगैरह आपके पास है, आप चढ़ाना चाहते हैं तो चढ़ा सकते हैं यहाँ पे फूल वगैरह, वरना आप ऐसे ही सादा सिंपल जो है ना Laddu Gopal की छठी मना सकते हैं। यहाँ पे हमने तिलक करने के बाद अक्षत चढ़ा दिए हैं। इसके बाद हम थोड़ा सा Laddu Gopal के ऊपर इत्र भी लगा देंगे खुशबू के लिए।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इत्र भी लगा दिया है। अब हम जो है ना लड्डू गोपाल को काजल लगाएंगे। तो काजल हमें पारना है। ये मेरे लड्डू गोपाल की ही चम्मच है पीतल की, तो इसी में मैं काजल पार लूँगी। अगर आपके पास पीतल की चम्मच नहीं है तो आप स्टील की चम्मच ले लें। बस इतना रखना आपको ध्यान कि स्टील की चम्मच जो भी आप लें वो झूठी नहीं होनी चाहिए, घर में इस्तेमाल करने वाली चम्मच नहीं होनी चाहिए, ठीक है। या तो नई हो या फिर आप लड्डू गोपाल की चम्मच इस्तेमाल कर लें। यहाँ पे काजल पर जाए उसका इस तरीके से मतलब पारना, मतलब काजल जो हम निकालते हैं ना उसको पारना बोलते हैं हमारे यहाँ। तो काजल जब आप चम्मच पे निकाल लें इस तरीके से, उसकी लौ जो होती है ना देसी घी की, जो हम जोत जलती है उसकी जो लौ होती है उसमें से जो धुआं निकलता है उसका काजल बनाया जाता है। तो वो काजल चम्मच में हम ले लेंगे। उसके बाद हल्का सा हाथों में देसी घी, उंगली पे देसी घी लगा के काजल को हाथों में उंगली पे लेके इस तरीके से लड्डू गोपाल को हम हल्का हल्का जो है ना शगुन कर देंगे। मतलब ये नहीं कि हमको काली काली आंखें कर देनी है लड्डू गोपाल के, हल्का हल्का शगुन कर देना है और हाथों में उनके पैरों में भी जो है ना काजल लगा देना है। उसके बाद हमें धूप दीप दिखानी है लड्डू गोपाल को। धूप दीप दिखाने के बाद हमको लड्डू गोपाल को भोग लगाना है। तो भोग में देखिए कढ़ी, चावल, हलवा, मीठे पुए, पूड़ी पराठे वगैरह जो भी चाहे आप बना सकते हैं भोग में। यहाँ पे मैंने देखिए कढ़ी, चावल और हलवा बनाया है और साथ ही में मैंने मिठाई रखनी है, रख ली है। आपको जो है ना लड्डू गोपाल का जो भी भोग ले उसमें सभी में आपको तुलसी पत्र डालना है। इसके बाद मैं थोड़े से चावल लेके, थोड़ी सी कढ़ी लेके लड्डू गोपाल को जो है ना थोड़ा सा जो है ना झूठा करा दूंगी, मतलब भोग लगा दूंगी। देखिए कढ़ी जो आप जो भी सामान बनाए ना सात्विक बनाए एकदम, उसमें लहसुन प्याज सभी को पता होता है नहीं डलता, तो सात्विक भोजन ही बनाएं आप। यहाँ पे मैंने कढ़ी और चावल लड्डू गोपाल को भोग लगा दिया है। साथ ही मैं मीठे का भोग लगाऊंगी लड्डू गोपाल को, हलवा का। उसके बाद मैं लड्डू गोपाल को जल पिलाऊंगी। तो मिठाई भी आप खिलाएं लड्डू गोपाल को। आप चाहें तो यहाँ पे मक्खन मिश्री वगैरह भी रख सकते हैं, उनकी पसंदीदा भोग है मक्खन मिश्री, तो चाहे तो वो भी रख सकते हैं, वरना इतना ही भोग आप लगा दें लड्डू गोपाल को छठी वाले दिन। इसके बाद हम लड्डू गोपाल को जल भी पिला देंगे। जैसे हम खाना वगैरह खाने के बाद जल पीते हैं तो वैसे ही हमको लड्डू गोपाल को जो है ना भोग लगाने के बाद जल भी पिलाना है। जल पिलाने के बाद अब हमको ये भोग जो है ना प्रसाद के तौर पे सभी को घर में बाद में बांट देना है। जब तक जोत जलती है तब तक तो मत लें इसको, उसके बाद जैसे ही जोत शांत हो जाए हम इसको उठा के जो है ना सभी घर में थोड़ा थोड़ा खा लेंगे। हम लड्डू गोपाल का न्यौछावर करेंगे, मतलब इक्कीस रुपये इक्यावन रुपये जो भी आप न्यौछावर करना चाहते हैं लड्डू गोपाल की कर सकते हैं। जिस दक्षिणा से हमने न्यौछावर की है वो दक्षिणा हमको खुद घर में खर्च नहीं करनी है, या तो किसी को दे देनी है पंडित वगैरह को, या फिर आप लड्डू गोपाल के लिए उनके वस्त्र, उनकी बांसुरी, उनकी ज्वेलरी वगैरह कुछ भी उनके लिए ला सकते हैं, उनके लिए खिलौने वगैरह कुछ भी उनके लिए उन पैसों का ला सकते हैं, या फिर इकट्ठे करके कुछ अच्छा सा लेके आ सकते हैं लड्डू गोपाल के लिए, ठीक है। इसके बाद हमें अपने घर की चाबियाँ सौंपनी होती है लड्डू गोपाल को। देखिए चाबी वाली रस्म आप चाहें तो कर भी सकते हैं, वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं। हमारे यहाँ होती है इसलिए मैं दिखा रही हूँ आपको। तो चाबी सौंपने के बाद हमें कहना है, हे मेरे लड्डू गोपाल, मेरे बांके बिहारी, इस घर के सदस्य हो आप, हमारे घर के मालिक हो आप, इस घर की चाबियाँ मैं आपको सौंपती हूँ। इस घर की रक्षा, इस घर परिवार की रक्षा आप सिर्फ आपको करनी है। अच्छा बुरा जो भी होगा सिर्फ आपके ऊपर है, आपको ही हमारे परिवार को अब संभालना है, आप ही इस घर के मालिक हो। इस तरीके से चाबी इसको रख देनी है और बाकी तो बांके बिहारी सब संभाल ही लेते हैं। अच्छा बुरा जो भी बुरी बला, बुरी शक्ति, नज़र दोष जो भी हमारे घर को लगता है ना, बांके बिहारी कुछ भी नहीं लगने देते। हमारे ऊपर कोई परेशानी आने से पहले ही हमारे लड्डू गोपाल उन सारी परेशानियों से खुद अकेले निपट लेते हैं, हम तक आने नहीं देते। आरती लड्डू गोपाल की सबसे पहले हम गणेश जी की आरती करेंगे, फिर उसके बाद हम जो है ना लड्डू गोपाल की, बांके बिहारी की, जिसकी भी आरती आपको करनी हो आप कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे कि मैंने बताया दक्षिणा आपको किसी को दे देनी है या आप लड्डू गोपाल के लिए ही कुछ लेके आ जाएं। बाकी हमने भोग प्रसाद वगैरह जो चढ़ाया है वो भोग प्रसाद हमको घर में ही सभी में बांट के थोड़ा थोड़ा खा लेना है। तो छठी जो है ना लड्डू गोपाल की इसी तरीके से पूजी जाती है। तो आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में। जय माता दी।